जी तुम आज जो है मंडे वाले दिन जो है पीर बजार लगता है तो मैं गई थी आज पीर बजार रात में मिरे मिया नौ बजे नो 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 ने फोन किया मुझे के चलो सबसे लिए आता है तो यह मैंने सौब अधाई किलो टिमार्टर लिये और प्यास तौ आपको पता है हाई-फाई रेड चल रही है तो सौ रुपए ruktिलो एक सोसी रुपए वाली मेंसे गहानी जो है नहीं सौ एक सौचि रुपए यह उर्पे वाली फिलो मेंसे ले लिये दिय 탑 जाथ तो मैंने लिए शिम्ला मेर्ज गाजर और मटर ले लिए थे 100 रुपे के दो किलो मिले अच्छी लग गए थे मुझे मैंने का चलो ले ले लेते हैं और शिम्ला मेर्ज भी जो है न अच्छी मिल गई थे 60 रुपे किलो और गाजर पचास रुपे किलो मिली अच्छी थी मैंने का और न वेजटेबल्स का टीवी होती है तो फिर थोड़ी असानी हो जाती है अभी बस सबजी जो है न बस अभी काटनी है मतर जो है वो मेरे हस्बंड कह रहे थे कि मैं चील दूँगा रात में बैटके फारिख थे ब मतर चीले इन तीनों ने मिलके सिर्फ अपपा के साथ ही शराफत का मुझाहरा होती है कैसे हैं आप लोग उमीद करती हूं कि आप लोग बलकुल ठीक ठाक होंगे वेल्कम बेक टू माइन अधर विलॉग काफी टाइम बाग जो हैना मैंने विलॉग मिलाया है आज और बस टाइम नहीं मिल पा रहा था बस कुछ मस्रूपियत थी इसकी वज़ा से जो हैना मेरे क पीर बजार और सबजी वगार लेकर आए थी और बस कुछ सही मतलब थोड़ी मुनास्प कीमत में कुछ कुछ चीज़े मिल गई थी तो लेली थी और आज बनाए हैं मटर पलाव वाइट वाला मतलब मुझे ऐसे यलो वाला पसंदे लेकिन बच्चे फीक फीक खाते हैं तो थोड़ से चाट मसाला थोड़ सी लाल पेसी हुई मिर्चे और एक जो है ना मैंने लाल मिर्च लेपी दर मियानी वाली उसकी मैंने जो है ना टेमार्टर की चट्नी मिनाई है और चोने मैं बच्चों को खाना के लाद हम पर उसके बाद आप समय लेगा यह आप तयार कर रही है हाँ तयार कर रही है सुबाट के लोग जो कि अजिए थोड़ ले ओर ले यह दुलावा रूमा ले यह दूसरे बाला लेलो अच्छा अच्छा सौरी तो पर नाजी तो पहले ना आजिया ना जे आप कपड़े तो बहुत अच्छे हैं गे खाना भी खिला दिया आपने ओहो मूँ भी साफ हो रहा है बस ना मूँ उतना जोड़ से रगड़ती है अब क्या हो रहा है चेक अप हो रहा है चेक अप हो रहा है आख रहा है अब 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 आजाए आप तो यू बिनाड़ी यह पिनाड़ी आप दो ठाने के लाएं पतर मूँ जो अब इसके पैसे चेलो नई पैसा तरिए यह क्या हो रहा है कटी अच्छा यह वो कपड़े हैं जो मैं शादी में गई थी और वो अम्मी के ही रह गए थे तो आज मैंने जो है ना बच्चों के कपड़े मंगवाएं घर से